बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बेसिकली scikit learn के डेटा प्री प्रोसेसिंग के पार्ट पे पहुंच गए हैं। I hope so आपने पहले पार्ट जिसमें हमने पाइपलाइन और ग्रिड सर्च सीवी ये दो टॉपिक्स कंप्लीट किए थे, वो आपने अच्छे तरीके से समझ लिए होंगे। अब हम डेटा प्री प्रोसेसिंग पर बात करेंगे। तो मैं बेसिकली आपके लिए कोड टाइप करने के बजाय डायरेक्ट इसको एक्सप्लेन करूंगा ताकि ज़्यादा टाइम जो है कोड के एक्सप्लेनेशन पे जाए, ठीक है। तो ये क्या मैंने सबसे पहले अपने लिए लाइब्रेरीज इंपोर्ट कर ली, ठीक है। ये sklearn की जो प्री प्रोसेसिंग से मैंने standard scaler, min max scaler, quantile, transformer, X Y इस तरह के बहुत सारे, ये भी हम सारे डिस्कस करेंगे, ठीक है। ओके, सो ये मैं डिलीट कर लेता हूँ। सबसे पहले मैंने क्या किया, एक C S V draw data के नाम से एक मेरे पास सी एस वी फाइल पड़ी है, मैं आप लोगों को सेंड कर दूंगा ये फाइल, आप लोग ताकि इसको यूज़ कर सकें, ठीक है। अब मैं आ, सबसे पहले तो मैं इस लाइब्रेरीज वाले को रन करता हूँ, ठीक है। ये मेरा रन हो गया। अब इसके बाद मैं इसको किया तो मेरे, अब आप इस डेटा सेट पे थोड़ा गौर करें तो मेरे पास क्या है, एक एक्स है और एक वाई है, और इसकी बेस पे क्लासिफिकेशन हो रही है। क्लास ए है मेरे पास, टोटल इसमें दो क्लास हैं, या क्लास ए या क्लास बी, ठीक है। मतलब एक्स वाई की बेस पे या क्लास ए प्रिडिक्ट हो रही है, क्लास बी प्रिडिक्ट हो रही है, ठीक है। अब मैं इस तरह करता हूँ कि यहाँ पर मैं कहता हूँ कि जो एक्स और वाई है वो एक्स में डाल दो, यानी इनपुट में, यानी ये जो दोनों है ये पहले दो कॉलम्स ये चले जाएं मेरे इनपुट में, तो मैं इसको इस तरह लिख लूँगा। और फिर मैं कहता हूँ कि वाई में मेरा क्या चला जाए, जो मेरा आउटपुट है यानी जेड, तो मैं इसको भी रन करता हूँ तो ये मेरा हो गया। अब मैं चाहता हूँ कि मैं इस पर एक स्कैटर प्लॉट बनाऊँ, तो सिंपली मैं क्या लिखूंगा, P L P L T dot S P L T dot scatter, और उसमें मैं दूंगा एक्स एक्सिस पे एक्स वाला दूंगा और वाई एक्सिस पे वाई वाला, यानी कि एक्स एक्सिस पे पहला कॉलम की वैल्यूज हैं और वाई एक्सिस पे दूसरे कॉलम की वैल्यूज हैं, ठीक है। तो जब मैं इसको रन करता हूँ तो मेरे पास कुछ इस तरीके से आता है, ठीक है। मेरे पास एक ही स्कैटर प्लॉट बन गया, ठीक है। अब मैं ज़रा चाहता हूँ कि थोड़ा मेरे पास इसको मैं ज़रा रिफाइन करके देखना चाहता हूँ, तो इसके लिए मैं इस तरह करता हूँ कि मैं पहले देखना चाहता हूँ कि इस डेटा पॉइंट्स में ए क्लास के कौन से डेटा पॉइंट्स है, ठीक है। तो मैं उसके लिए सिंपली क्या करूँगा, जो मेरा डिपेंडेंट वेरिएबल था ये z वाला, इसमें मैं कहता हूँ कि पूरा z ना डालो, z में सिर्फ वो वैल्यूज डालो जो कि डबल इक्वल टू ए हो, ठीक है। अब मैं इसको रन करता हूँ, ठीक है।
अब यहाँ पर मैं इसको करता हूँ तो प्लॉट तो मेरे पास इसी तरह आएगा। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, मैं लिखता हूँ c is equal to y तो अब देखें क्या होगा। अब देखें क्या हुआ है। मेरे पास y में मेरे पास बेसिकली कौन से पड़े हुए हैं? यानी मैंने कहा y वाले को कलर कर दो। Y में मेरे पास क्या पड़ा हुआ है? Y में मेरे पास सिर्फ A वाले डेटा पॉइंट्स पड़े हैं। तो इस ग्राफ को आप थोड़ा सा गौर से देखें, ये जो येलो वाले हैं ना, ये सिर्फ A वाले हैं और जो ये पर्पल है ये सारे B वाले हैं। अगर आपको इस बात का प्रूफ चाहिए कि पर्पल वाले B है या नहीं, तो इसका भी बड़ा आसान तरीका है, मैं यहाँ पे B लिख लेता हूँ, ठीक है, और मैं इसको रन करता हूँ और अब मैं फिर इसको रन करता हूँ। तो ये देखें ए वाले उधर ही रह गए और ये बी वाले सारे इधर आ गए, ठीक है। तो चले मैं वापस फिलहाल ए वाली करता हूँ, just to make thing really simple, ठीक हो गई। ये मैंने इस तरह कर लिया। अब मैं चाहता हूँ कि अपने इस डेटा पर, अब यहाँ पर आप थोड़ा सा पहले मैं ट्रांसफॉर्मेशन वगैरह लगाने से पहले, प्री प्रोसेसिंग करने से पहले मैं चाहता हूँ कि आप देखें मेरे पास हो क्या रहा है। यहाँ पर मेरे पास देखें ये 500 तक जा रहे हैं, 3000 तक जा रहे हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये नहीं है, प्रॉब्लम इसमें नहीं है। प्रॉब्लम ये जो नीचे आपको येलो वाला नज़र आ रहा है ना, ये हिस्सा, ये जो मेरा माउस जहाँ पर कर्सर घूम रहा है आपको आई होप सो नज़र आ रहा होगा, ये एक मेरे पास यहाँ पर आउटलायर है, ठीक है। और यहाँ पर ये देखिए ये भी मेरे पास आउटलायर है, तो ये मेरे डेटा को, प्रिडिक्शन को थोड़ा ख़राब करेगा, ठीक है। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, इसके लिए मैं स्टैंडर्ड स्केलर अप्लाई करता हूँ, ठीक है। स्टैंडर्ड स्केलर क्या करता है, आपकी वैल्यू को स्केलिंग कर लेता हूँ। मैं इसको एक्स जो इनपुट है उसको फिट ट्रांसफॉर्म करता हूँ, तो मेरा अब अब मैं इसी का ही स्कैटर प्लॉट बनाता हूँ। अब यहाँ पर मैंने क्या किया, इसका क्या मतलब है कि ऑल रोज और जीरो का मतलब कॉलम, और यहाँ पे भी ऑल रोज और इसका मतलब है पहले जीरो कॉलम पे क्या पड़ा हुआ है एक्स, और वन कॉलम पे वाई पड़ा हुआ है। बिल्कुल सिंपली आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जीरो कॉलम जीरो है ना, ये जीरो से स्टार्ट, तो जीरो वन और टू, मैंने कहा जीरो पहले जीरो वाला करो और फिर वन वाला करो, ठीक है। तो अब मैं वापस जाता हूँ और यहाँ पे देखें इसका मैं करता हूँ, तो ये अब मैंने किया, देखें मेरे पास डेटा की स्केलिंग हो गई है। लाइक पहले 3000 तक जा रहा था, अब ये टू से लेके माइनस वन पॉइंट फाइव तक जा रहा है, ये माइनस फोर से लेके प्लस फोर तक जा रहा है। एक मेरा डेटा थोड़े स्केल में आ गया, लेकिन मुझे तो स्केलिंग का कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि मेरे आउटलायर अब भी उसी की उसी तरह है, ठीक है। तो मुझे क्या फ़ायदा कि जब मेरे पास लाइक वही ना हो, मुझे कोई लाइक आउटपुट ही ना मिले। तो यहाँ पे स्टैंडर्ड स्केलर ठीक नहीं है। बेसिकली मैं आपको बताता हूँ, जो स्टैंडर्ड स्केलर है ना, उसकी एजम्पशन ये है कि आपका डेटा नॉर्मल होना चाहिए, यानी उसका जो हिस्टोग्राम है वो नॉर्मल हो, ठीक है।
नॉर्मल डेटा पर ये अच्छा काम करता है। अब हम जब थ्योरी पढ़ते हैं तो ये इसके लिए तो बता दिया कि मेरा डेटा नॉर्मल होना चाहिए। मैं चेक करता हूँ, वैसे अभी मुझे मेरा ख्याल आ गया कि मैं देख लेता हूँ कि इसका P L T dot hist check करता हूँ क्या आता है। हिस्ट ओके let see कि डेटा हमारे पास कुछ नॉर्मल नॉर्मल नहीं लग रहा। अब मैं यहाँ पे चेक करता हूँ स्कैटर अंडरस्कोर यहाँ पर मेरे एस मैंने क्या नाम दिया उसे स्केल्ड एक्स दिया स्कैटर नहीं दिया। तो यहाँ पर यहाँ पे अब भी कुछ आउटलायर्स ऐसे मौजूद हैं डेटा में। खैर ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं, ये मैं ऐसे ही जहन में बात आ गई। तो जब हम थ्योरी में पढ़ते हैं कि जब हमारे पास आ, क्या कहते हैं, जब हमारे डेटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड ना हो, मतलब अब जैसे मैंने हिस्टोग्राम बनाया था ना पहले वाला, दूसरे वाला नहीं पहले वाला, तो उसमें डेटा बिल्कुल भी नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं था। तो इस सिचुएशन में हम क्या यूज़ करते हैं, min max scaling. Min max scaling जो है वो एबनॉर्मल डेटा कह लें या जो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा ना हो उसमें भी यूज़ हो सकता है, ठीक है। तो मैं अब क्या करता हूँ, सिंपली इसमें मिन मैक्स स्केलर लगा देता हूँ, ये लगा दिए, ठीक है। अब मैं इसका प्लॉट बनाता हूँ। हम्म, इसमें भी वो आ रहे हैं, लेकिन इसमें देखें हमारे पास वो वैल्यूज़ के जो पॉइंट्स हैं ना वो कम हो गए, यानी ये ज़ीरो से वन तक चला गया, ये भी ज़ीरो से वन तक आ गया। वहाँ पे ये ज़्यादा जा रहा था, ये जा रहा था माइनस फोर से फोर तक और माइनस वन पॉइंट फाइव से टू तक। तो आउटलायर्स अब भी डेटा में मौजूद है, लेकिन इसका असर थोड़ा कम हो गया। ये आपको मैं बताऊंगा कि आउटलायर्स होने के बावजूद असर क्यों कम हुआ है। अब यहाँ पर एक चीज़ है कि ये तो आप लोगों को ये ये दोनों बातें समझ आ गई होंगी, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ, that is basically quantile transformer. यहाँ पर जो अच्छा काम करेगा वो करेगा क्वांटाइल ट्रांसफार्मर। उसकी रीज़न क्या है मैं आपको बताता हूँ। देखिए जो क्वांटाइल ट्रांसफार्मर होता है ना वो क्या करता है, बेसिकली बनाई आउटलायर्स के लिए। अब इसमें ये आउटलायर्स है ना, ये आपको नजर आ रहे हैं ना, उसका काम क्या होता है, क्वांटाइल ट्रांसफार्मर स्पेसिफिकली बना लाइक उसका लाइक जिस तरह मिन मैक्स है वो नॉर्म नॉर्मल एबनॉर्मल डेटा के लिए, तो जो क्वांटाइल ट्रांसफार्मर है वो क्या करता है आपके वो डेटा से आउटलायर्स रिमूव कर देता है। तो अब मैं क्या करता हूँ यहाँ पर क्वांटाइल ट्रांसफार्मर देखिए, आप मैंने लिखा quantile transformer dot fit transform, तो अब मैं इसको रन करता हूँ, ठीक है। मैंने ये स्कैटर अंडरस्कोर एक्स टू में आ गया। अब मैं इसका प्लॉट बना के चेक करता हूँ तो क्या आता है मेरे पास।
हम्म, ये देखें आउटलायर अब भी मौजूद है, ये देखें वो येलो वाला और ये देखें, लेकिन उसका असर बहुत कम हो गया है। इसमें भी देखिए जीरो से वन तक जा रहा है, लेकिन क्वांटाइल ट्रांसफार्मर ने क्या किया है, उसने इसका असर बिल्कुल कम कर तो यहाँ पर आप, हमने यहाँ तक बात समझ, अब मैंने एक फंक्शन बनाया है, इस फंक्शन की अगर समझ आती है तो भी ठीक है, अगर नहीं भी आती है तो भी ओके है, ये इतना ज़रूरी नहीं है। मेरा मकसद यहाँ पे ये है कि आप लोगों को ये बेसिकली पाइपलाइन ले रहा है, अगर नहीं भी आ रही समझ तो वैसे आ जानी चाहिए हो। यहाँ पे क्या करे, पहले पाइपलाइन, पहले ये स्केलर लेगा और फिर उस जो भी स्केलर आप इनपुट कराएंगे वो इधर पाइपलाइन में चला जाएगा, फिर ये बेसिकली प्लॉट्स बना रहा है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, इस प्लॉट आउटपुट नाम का फंक्शन मैंने दिया हुआ है, ठीक है। देखिए ये भी प्लॉट आउटपुट नाम का फंक्शन, और ये इन ये क्या आर्गूमेंट ले रहा है, स्केलर ले रहा है। तो मैं इस फंक्शन को कॉल करता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ प्लॉट आउटपुट करके दो, लेकिन तुम्हारा जो स्केलर हो वो कौन सा वाला, स्टैंडर्ड स्केलर हो। तो अब आप इसका आउटपुट चेक करें क्या आता है। ये देखें इसका आउटपुट ये आया है, ये ओरिजिनल डेटा था, ये ट्रांसफॉर्म डेटा है और ये प्रेडिक्टेड डेटा है। अब अगर आप इस डेटा पे थोड़ा सा गौर करें, ये देखिए येलो वाले सारे इस तरफ हैं, सारे इस तरफ हैं, मतलब यहाँ पे कोई 700 से या 800 से पीछे यहाँ पे, और बाकी उससे आगे जितने भी हैं वो पर्पल हैं, ठीक है। मैंने स्टैंडर्ड स्केलर लगाया लेकिन उसने मुझे कोई फायदा नहीं दिया। तो अब आप देखें यहाँ पे हमारी प्रिडिक्शन इसकी वजह से ख़राब हो रही है, हालांकि येलो पॉइंट्स यहाँ पर एग्जिस्ट ही नहीं करते, लेकिन देखिए इसकी प्रिडिक्शन में येलो यहाँ तक जा रहा है 2000, मतलब यहाँ तक येलो जा रहा है, जबकि पर्पल पॉइंट यहाँ पे नहीं करते, लेकिन ये भी ज़रा ऊपर ऊपर तक पहुंच रहा है, ठीक है। तो इसने आउटलायर्स को, अब आप लोगों को बात समझ आई कि आउटलायर्स आपकी प्रिडिक्शन क्यों ख़राब करते हैं। ये देखें ये भी आउटलायर था, ये भी आउटलायर था, इसने आपकी प्रिडिक्शन ख़राब कर दी है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, अगर उस फंक्शन की नहीं भी समझ आई कोई मसला नहीं है, मैं आपको ये डायग्राम समझाना चाह रहा था इसलिए मैंने लेके आया। अब मैं क्या करता हूँ, मिन मैक्स स्केलर, उसने स्केल कम कर दिया था। तो अब आप ज़रा इसमें देखें, हम्म, इसमें काफ़ी बेहतर है, लाइक देखें इसमें भी आउटलायर है, लेकिन इसमें भी देखें मतलब थाउजेंड को टच कर रहा है, लेकिन हालात जो हैं काफ़ी बेहतर हैं as compare to this one. आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हालात का बेहतर चल रहे हैं इसमें। अच्छा, अब मैं जो क्वांटाइल ट्रांसफार्मर था उसको यूज़ करूँगा, ठीक है। अब उसको यूज़ करूँगा और वो दिखाऊं, और वो मैं देखना आपको दिखाता हूँ कि उसमें क्या रिजल्ट आता है। ये देखें, इसमें देखें कितनी अच्छी प्रेडिक्शन हो रही है, ठीक है। जो मतलब एक्चुअल के बहुत करीब प्रेडिक्शन हमारे लिए कर रहा है, मतलब इसमें जो एक्यूरेसी है ना हमारी सबसे अच्छी है। क्यों? क्योंकि क्वांटाइल ट्रांसफार्मर यूज होता है आउटलायर्स को रिमूव करने के लिए। अब ये जो मैंने आपके लिए अभी बनाई है ना वीडियो, इसका मकसद क्या है? देखें, डेटा प्री प्रोसेसिंग के बेशुमार स्टेप्स अवेलेबल है हमारे पास, लेकिन आपको सेलेक्ट कौन सा करना है असल बात ये है। आपको इस बात का पता होना चाहिए कि मैंने किस वक्त कौन सा प्री प्रोसेसिंग का मेथड सेलेक्ट करना है। अब आपको पता चल गया, अच्छा जब भी मेरे डेटा में आउटलायर्स आए मैंने कौन सा यूज़ करना है, क्वांटाइल वाला, वहाँ पे मैं स्केलर यूज़ नहीं कर सकता। हाँ, जब आपके पास आ, क्या कहते हैं लाइक जब आपके पास डेटा नॉर्मल आ जाए तब आपको कौन सा यूज़ करना चाहिए, आपको स्केलर। तो इस तरह ये जो प्री प्रोसेसिंग की लाइब्रेरी है ना, मतलब प्री प्रोसेसिंग की अब ये मॉड्यूल है, एपीआई है, जो भी इस वक्त मेरे जहन में एग्जैक्टली नहीं आ रहा, इसके अंदर जितने भी ट्रांसफॉर्मेशन के, चाहे स्केलर ट्रांसफॉर्म हो या चाहे वो मिन मैक्स हो या और भी बहुत सारे, चाहे इस तरह ये क्वांटाइल हो, आपको ये पता चलना चाहिए कि किस वक्त कौन सा अच्छा परफॉर्म करता है। तो ये प्रैक्टिस से इंसान को आता है, पढ़ने से आता है, थोड़े इधर उधर आर्टिकल्स देखेंगे तो उसे, तो ये बेसिकली डेटा प्री प्रोसेसिंग में आपने ये डिसाइड करना है कि कब कौन सी चीज़ हमने यूज़ करनी है। तो ये आज के लिए इतना ही, फिर हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। ओके, अल्लाह हाफिज़।